नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 18 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है। क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ग्रीष्म ऋतु है, ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की ग्यारहवीं तिथि है, नक्षत्र स्वाति है, योग शिव है। दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह बाल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर दो बजकर नौ मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चार मिनट से लेकर बारह बजकर बावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उस प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर इक्यावन मिनट से लेकर पाँच बजकर तैंतीस मिनट तक और यमगंड काल सुबह नौ बजकर चार मिनट से लेकर दस बजकर छियालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन तुला राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। जो भी आपके रुके हुए काम हैं वो आज आप हाथ में ले सकते हो। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम आज के दिन होने की संभावना काफी अच्छी बन रही है। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आज आज के दिन आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो लॉन्ग टर्म में किए हुए इन्वेस्टमेंट के बारे में कुछ अच्छे लाभ आज के दिन मिल सकते हैं। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके अष्टम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और शुभ फलदायी भी साबित होगा। आज के दिन कुछ अनएक्सपेक्टेड लाभ मिल सकते हैं। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, खास करके आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। जो काम रुके हुए हैं, पूरे नहीं हो रहे, आज के दिन जरूर हाथ में लीजिए। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके षष्ठ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकते हैं। लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट के लिए आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार लॉन्ग टर्म में की गई इन्वेस्टमेंट आज के दिन आपके लिए सफलता दे सकती है। आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। आज कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं या फिर नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो, आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन नहीं लेना, थोड़ा सा स्ट्रेस आ सकता है। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण होगा। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिल सकते हैं। महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट भी हो सकते हैं। लॉन्ग टर्म में कुछ इन्वेस्टमेंट होने की संभावना आज के दिन काफ़ी अच्छी बन रही है। आज आपका मूड कॉन्फिडेंस काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए और काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे इंट्यूशंस आ सकते हैं, ज़रूर उस पर ध्यान दीजिए। उस प्रकार जो काम आप हाथ में लोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे और आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। दिन आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपको स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। अनपेक्षित कुछ लाभ हो सकता है, घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 18 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। धन्यवाद।